Five, four, three, two, one. मैं किसी से भी यह नहीं कह रही कि कोई मुझसे अभिव्यक्ति की आज़ादी के बारे में आकर सीखे। कोई भी व्यक्ति लोकतंत्र से अभिव्यक्ति की आज़ादी के बारे में जान सकता है। कोई भी व्यक्ति अभिव्यक्ति की आज़ादी को समझ सकता है। यदि कोई लोकतंत्र को समझता है तो उसी लोकतंत्र से जिस पर वह गर्व करता है। भारत का पहला राष्ट्रपति कौन बनेगा, इस बारे में अखबारों में अटकलें अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में ही शुरू हो गई थी। सी राजगोपालाचारी और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दोनों इस लिहाज से बराबरकत के उम्मीदवार माने जा रहे थे। राजा जी गवर्नर जनरल थे और राजेंद्र बाबू संविधान सभा के अध्यक्ष थे, जिसे देश का पहला राष्ट्रपति चुनना था। संविधान सभा का कामकाज सितंबर उन्नीस सौ उनचास तक लगभग पूरा हो गया था और नया संविधान 26 जनवरी 1950 से लागू होने वाला था। अटकलें और गप्पों को हतोत्साहित करने के लिए राजेंद्र बाबू ने 10 जून उन्नीस सौ उनचास को निम्नलिखित बयान जारी किया। सम्मान के किसी पद के लिए राजा जी और मेरे बीच किसी तरह की प्रतिद्वंदिता का कोई सवाल नहीं उठता। इसलिए मैं सबको आगाह करना चाहता हूँ कि वे इस तरह के किसी प्रोपेगेंडा से धोखे में न पड़ें। मैं सबसे यही आग्रह करता हूँ कि वे इस तरह का कोई प्रोपेगेंडा न करें। इसके बाद मामला कुछ समय के लिए शांत हुआ। वैसे नेहरू ने कांग्रेस के नेताओं से राय मशविरा किए बिना राजाजी के पक्ष में फैसला कर लिया था। राजेंद्र बाबू का पत्ता काटने के लिए उन्होंने 10 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को लिख भेजा, संविधान सभा का अधिवेशन खत्म होने को है। जल्द ही हम गणतंत्र के राष्ट्रपति के चुनाव के तरीके के बारे में विचार करना होगा। मैंने इस मामले पर वल्लभ भाई पटेल से बात की है और हमें लगता है कि राजाजी राष्ट्रपति बने रह सकते हैं। इसीलिए वल्लभ भाई को और मुझे लगा कि राजाजी का नाम आप सर्वसम्मति से चुनाव के लिए पेश करें। राजेंद्र बाबू ने 11 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को इसका लंबा जवाब उन्हें लिख भेजा और इसकी प्रति पटेल को भी भेजी। वे बहुत आहत थे और उन्होंने आश्चर्य प्रकट किया था कि पटेल और नेहरू उन्हें निर्देश दे रहे हैं। इतनी लंबी चिट्ठी के लिए और मेरी इस भावना के लिए माफ कीजिएगा कि मैं यह महसूस कर रहा हूँ कि मैं इससे बेहतर विदाई का हकदार था, खासकर इसलिए कि मैं इसमें दाखिल ही नहीं होना चाहता था। पटेल एकदम हैरान थे कि नेहरू ने इस मामले पर उनसे बात किए बिना उनका नाम घसीट लिया था। 11 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को नेहरू ने राजेंद्र बाबू को जवाब लिखा और इसकी प्रति पटेल को भेजी।
मैंने आपको जो कुछ लिखा उसमें वल्लभ भाई का किसी तरह से कोई लेना देना नहीं है। ये मैंने अपनी तरह अपनी ओर से लिखा और वल्लभ भाई से इस बारे में कोई बात नहीं की। वे नहीं जानते कि मैंने आपको पत्र लिखा है। अगर मैंने आपको किसी तरह आहत किया है या आपके मन में यह एहसास पैदा किया है कि मैं आपका आदर या आपकी फ़िक्र नहीं करता तो मुझे गहरा दुख है। नेहरू राजा जी को इसलिए चाहते थे कि क्योंकि उन्होंने बड़े राजनयिक प्रतिनिधिमंडलों की अगवानी करने के तौर तरीके और शिष्टाचार सीख लिए थे। इन तौर तरीके और प्रोटोकॉल की नफासत को राजाजी ने धीरे धीरे अपना लिया था। बदलाव का मतलब यह होता कि इस पूरी प्रक्रिया को फिर से दोहराया जाता। इन्हीं वजहों से मुझे लगा कि राजाजी ही बने रहें। नेहरू और राजेंद्र बाबू दोनों पटेल को भी अपने पत्र भेजते रहते थे। पटेल ने 16 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को लिखा, ऊपर मैंने जो कुछ भी लिखा है, मुझे विश्वास है कि उसके मद्देनजर आप इस मामले पर दोबारा गौर करेंगे और आपने जवाहरलाल को लिखे अपने पत्र में जो भावना ज़ाहिर की है, उसके मुताबिक कुछ नहीं करेंगे। मामले को पूरी तरह शांत होने दीजिए और अपने मन में यह बात निकाल दीजिए कि हमारे बीच कोई दूरी पैदा होगी। हम इतने वर्षों से एक दूसरे के जितने करीब रह रहे हैं, उतने करीब ही बने रहेंगे। हमारा आपसी सम्मान और प्यार एक महान संघर्ष की कसौटी पर भी खरा उतरा है। अब इसे दूसरी कसौटी पर गुजरना पड़े तो वह इसकी तुलना में महत्वहीन होगा। मैं जब दिल्ली लौटूँगा तब इस मसले पर हम बात करेंगे। तब तक के लिए मुझे थोड़ी राहत तब मिलेगी जब आपसे यह आश्वासन मिलेगा कि आपने अपने इस विचार को दिमाग से एकदम निकाल दिया है। नेहरू 6 अक्टूबर को पाँच हफ़्ते के ब्रिटेन और अमेरिका के दौरे पर निकलने वाले थे और चाहते थे कि इससे पहले राजाजी के पक्ष में फैसला हो जाए। उन्होंने अपना प्रस्ताव संविधान सभा की कांग्रेस पार्टी के सामने रखने का फैसला किया, जो प्रथम राष्ट्रपति का चुनाव करने वाली थी। पटेल ने कोशिश की कि मामला टल जाए, लेकिन नेहरू रुके नहीं। उस बैठक का एक ब्यौरा वी शंकर ने प्रस्तुत किया है। जैसे ही नेहरू ने प्रस्ताव रखा, माहौल में तनाव छा गया। कुछ मुखर सदस्यों ने उनके भाषण के दौरान टोकाटाकी की, जो बहुत शालीनतापूर्ण नहीं थी। नेहरू के बाद कई सदस्य बोले और सबने प्रस्ताव का जोरदार और कड़वे शब्दों में विरोध किया।
बहस में कड़वाहट छा गई और यह साफ हो गया कि पार्टी का पूरा मत इस प्रस्ताव के खिलाफ था। इसी मौके पर पटेल ने माइक अपने हाथ में ली और 10 मिनट तक भाषण देकर सभी को गरिमा और शालीनता बनाए रखने की अपील की और कहा कि मतभेदों के बावजूद कांग्रेस हमेशा अपने आम सदस्यों को संतुष्ट करने वाला फैसला करती रही है। उनका इस तरह का आचरण शोभा नहीं देता।